लोग करते हैं जिस हाल में दुआ मरने की, उस हाल में हमने कसम जीने की खाई है।
यूपी पुलिस 2023 साठ हजार से ज्यादा वैकेंसीज मौका बेशक बड़ा है लेकिन कई चुनौतियां लिए खड़ा है।
चुनौतियां चाहे जो भी हो, उनसे निपटने के लिए आपको आवश्यकता है बेहतरीन कंटेंट और जबरदस्त टीम की, जिसकी पूरी जिम्मेदारी लेता है आपका अपना SSC maker परिवार। उत्तर प्रदेश पुलिस की सबसे जबरदस्त तैयारी कराने के लिए SSC maker लेकर आया है आपके लिए सिपाही बैच, जो देता है आपको उत्तर प्रदेश पुलिस में 100% सिलेक्शन की गारंटी। तो बिना देरी किए आज ही ज्वाइन करें SSC maker का सिपाही बैच और करें अपने सिलेक्शन को पक्का। अधिक जानकारी के लिए डाउनलोड करें SSC maker का ऐप और दिए गए नंबर पर कॉल करें। नमस्कार दोस्तों, मैं अजय सिंह आपका स्वागत करता हूं SSC maker की इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। कैसे हैं आप सभी स्टूडेंट? उम्मीद करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे और आप लोगों की तैयारी बहुत ही जबरदस्त तरीके से चल रही होगी। बच्चों, आज आप लोगों की मैथ्स की क्लास है, बहुत ही शानदार, जबरदस्त और इंपॉर्टेंट क्लास होने वाली है आपके आगामी exam UP police constable, SSC GD और अदर एग्जाम के लिए। देखिए, आप लोगों की मैथ्स और रीजनिंग में हम प्रैक्टिस सेट चला रहे हैं और आज आप लोगों की ये क्लास रिकॉर्डिंग है क्योंकि आज हमें निकलना है घर से दिल्ली के लिए और क्या हो रही है कि फ्लाइट जो है ना मेरी शाम को है, लेट हो जाएगा पहुंचते पहुंचते, तो हम सोचे आप लोगों की क्लासेस ऑफ ना रहे, रिकॉर्डिंग तो हो जाए, ठीक है। तो इसलिए इस क्लास को हम रिकॉर्ड मोड में दे रहे हैं, रात तक पहुंचेंगे और कल से आपकी जो रीजनिंग की क्लास होगी वो लाइव क्लासेस होंगी, ठीक है। एक भी क्वेश्चन में आपको डाउट नहीं होने वाला है, सारे क्वेश्चन बहुत ही बेहतरीन है, बहुत ही अच्छे लेवल के हैं जो आपके एग्जाम में देखने को मिलेंगे, ठीक है। देखिएगा, ये जो आपका प्रैक्टिस सेट है मैथ का बारहवां है, इससे पहले ग्यारह प्रैक्टिस सेट हो चुकी है। पीछे की क्लास अगर अभी तक आप नहीं देखे हैं तो उसे भी आप लोग जरूर देख लीजिएगा। तो चलिए बच्चों, आज की क्लास को हम आगे कंटिन्यू करेंगे और एक चीज और बता दें, आज की क्लास को आप लोग टेस्ट के तौर पे लीजिएगा, वीडियो को पॉज करके अपने आप से भी सॉल्व करने का प्रयास जरूर करिएगा हर एक क्वेश्चन को, और लास्ट में कमेंट करके अपना स्कोर भी आप बताएंगे, ठीक है। देखिए, पहला क्वेश्चन आप लोग देखेंगे, काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। ये जो पहला क्वेश्चन आपके सामने दिख रहा है ना, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऐसे क्वेश्चन हमेशा देखने को एग्जाम में मिलते हैं। क्वेश्चन है, अठारह हजार रुपए पर दस परसेंट की छूट और उसी समान राशि पर पांच परसेंट और पांच परसेंट की दो क्रमागत छूट के बीच कितना अंतर है। क्वेश्चन क्या बोला है, अठारह हजार रुपए है, उस पे एक छूट दस परसेंट की है और दो क्रमागत पांच और पांच परसेंट की है, तो पांच परसेंट पांच परसेंट क्रमागत वाला, ये आप लोगों को पिछली क्लास में समझाए थे, एक्स वाई वाला मेथड से आप दोनों एकल छूट को क्या, दोनों छूट को एकल छूट में कन्वर्ट कर सकते हैं। एक तो देखिए, एक जो छूट है ना बच्चों कितना है, टेन परसेंट है, दूसरा जो छूट है ना वो पांच परसेंट प्लस पांच परसेंट है, यानी क्रमिक छूट है। इसी को क्या करना है ना, एक छूट में कन्वर्ट करना है। तो एक छूट में कन्वर्ट करने के लिए क्या करते हैं बताइएगा, x plus y plus X Y upon hundred percent, यही तो लगता है मेथड एक्स वाई वाला। तो यहां पे क्या करेंगे आप, एक्स वाई वाला मेथड लगा लेंगे, यानी पांच, देखिएगा क्या होगा, पांच प्लस पांच प्लस का पांच गुने पांच बटा का सौ परसेंट, तो पांच पच्चे क्या हो जाएगा पच्चीस, पांच पच्चे ये क्या हो जाएगा पच्चीस, पच्चीस बटा का सौ, ये होगा ना पच्चीस बटा का सौ, पच्चीस बटा का सौ का मतलब बच्चों क्या होता है पॉइंट टू फाइव, यानी पांच पांच दस और ये टू फाइव, पॉइंट टू फाइव हो जाएगा, यानी इसकी जगह पे डायरेक्ट हम बोलेंगे 10.25% का छूट होगा। कितना होगा, ये जो होगा 10.25% का होगा। तो आप यहां पे बच्चों अगर थोड़ा सा दिमाग लगाएं तो एक 10% है और एक 10.25% है, और इन्हीं के बीच का डिफरेंस बताना है। तो आप देखेंगे तो 0.25% का डिफरेंस आ रहा है। तो बस कुछ नहीं करना है, आप अट्ठारह हजार रुपए का 0.25% निकालेंगे। तो आप देख रहे हैं ये अट्ठारह हजार है, इसका 0.25%, परसेंट मतलब बटा का 100, ठीक है। अब देखिए ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है, आप इसमें 100 से ऊपर नीचे गुना कर सकते हैं, या ये दो जीरो से आप क्या करेंगे इसको पॉइंट को हटा लेंगे बस। अब देखिएगा 25 चौको क्या हो जाएगा 100 हो जाएगा, और ये 4 से आपका कटेगा, 4 चौको 16 होगा, 2 20 होगा, 4 पचे 20 होगा, यानी टोटल जो छूट होगा आपका 45% का, सॉरी परसेंट नहीं, ये रुपए में है ना बच्चों, ये 45 रुपए कितना है, ये डिफरेंस पूछा है, अंतर पूछा है, बीच कितने का अंतर है, तो 1800 का 2.5% हम निकाले हैं तो 45 रुपए का अंतर है। कितने रुपए का अंतर है, 45 रुपए का अंतर है, और यही 45 आपका क्या होगा, आंसर होगा, और ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। जितने बच्चों का ऑप्शन नंबर सी आंसर आया है वो एकदम सही है। वीडियो को पॉज करके अपने आप से सॉल्व करने का प्रयास आप लोग जरूर करिए सारे बच्चे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ चलेंगे, दूसरा क्वेश्चन देखेंगे। दूसरा जो क्वेश्चन है ये भी काफी इंपॉर्टेंट है, एक बार अपने आप से सॉल्व करने का आप लोग प्रयास जरूर करेंगे। वैसे हम आप लोगों को यहां पे टाइम नहीं देंगे, ये ना सोचिएगा कि समय देंगे पूछेंगे, आप लोग वीडियो को पॉज कर लीजिए, देखिए सॉल्व कर पा रहे हैं कि नहीं। हम फटाफट सॉल्व करेंगे, कम समय की आज की क्लास होगी, ठीक है। देखिए क्वेश्चन है ए और बी एक कार्य को 10 दिनों में कर सकते हैं, जबकि सी और डी उसी कार्य को 90 दिनों में कर सकते हैं। ए बी सी और डी एक साथ इसे कितने दिनों में कर सकेंगे? देखिएगा इसके लिए दो मेथड है बच्चों, एक मेथड वन हम आपको बता रहे हैं, अभी एक शॉर्ट ट्रिक भी बताएंगे। देखिए ए और बी मतलब ए प्लस बी कितने दिन में कर रहे हैं, 10 दिनों में कर रहे हैं। सी और डी मतलब सी प्लस क्या है, सी प्लस डी कितने दिन में कर रहे हैं, 90 दिनों में कर रहे हैं। 10 और 90 का एलसीएम लेंगे, एलसीएम वाला मेथड आपको पता होगा, तो क्या होगा 90, तो 10 नौ नब्बे, नब्बे एकम नब्बे, यानी ए बी का एक दिन का काम 9 यूनिट, तो 10 दिन में पूरा काम। सी और डी का एक दिन का काम 1 यूनिट, तो 90 दिन में पूरा काम। तो देखा जाए तो कह रहा है कि ए बी सी और डी एक साथ मिलके, एक साथ जब मिलेंगे तो टोटल काम क्या है, 90 है। और ये देखिएगा ए प्लस बी फिर सी प्लस डी, नौ प्लस एक, नौ प्लस एक मतलब 10 यूनिट एक दिन में काम होगा। 10 यूनिट एक दिन में हो रहा है तो 10 नौ नब्बे, टोटल जो कुल समय लगेगा वो कितना लगेगा, 9 दिन लगेगा। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर A, option number A answer हो जाएगा। इसके लिए बच्चों आप मेथड टू भी लगा सकते हैं। ए बी मिलके एक्स वाई दिन में और सी डी मिलके, सॉरी ए बी मिलके एक्स दिन में और सी डी मिलके वाई दिन में, समझ रहे हैं? ए किसी काम को एक्स दिन में, बी किसी काम को वाई दिन में करता है, तो दोनों मिलके काम को कितने दिन में करेंगे? एक्स वाई बटा का X plus Y. Same method इसमें लगा सकते हैं। यहां पे देख रहे हैं दो अलग अलग व्यक्ति है, यहां पे भी दो अलग अलग व्यक्ति है। ये नहीं कि ए बी बी सी, ऐसा नहीं कह रहा है, ये ए बी और सी डी बात कर रहा है। जब ऐसे क्वेश्चन आए तो आप मेथड टू लगाएंगे। मेथड टू क्या है? एक्स वाई बटा का एक्स प्लस वाई, यानी एक्स की जगह पे आपका क्या है, देखिएगा एक्स की जगह पे है दस और वाई की जगह है नब्बे, यानी दस गुने नब्बे बटा का दस प्लस नब्बे सौ, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, नौ एकम नौ, आंसर हो जाएगा नौ दिन। दोनों मिलके, यानी कि दोनों नहीं चारों मिलके इस काम को कितने दिन में करेंगे, तो नौ दिन में। ऐसे भी आपका ऑप्शन नंबर ए आंसर आ रहा है, वैसे भी आपका ऑप्शन नंबर ए आ रहा है। उम्मीद करते हैं आप इस प्रश्न को बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो आप लोग सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। तो शॉर्ट ट्रिक भी लगा सकते हैं, बेसिक भी लगा सकते हैं, जो भी आपका मन करे लगा सकते हैं, लेकिन आसान है शॉर्ट ट्रिक, ठीक है। इसमें आपको गुणा गणित ज्यादा नहीं करना पड़ता, आप ऐसे ही देखते हैं दस गुने नब्बे और क्या होगा, दस प्लस नब्बे सौ, जीरो से जीरो कैंसिल, नौ एकम नौ, डायरेक्ट आंसर, कुछ करना ही नहीं है, ठीक है। चले इसी के साथ अब हम चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ। क्लास अच्छी लग रही है, समझ में आ रहा है तो आज की क्लास को आप लोग लाइक जरूर कर दीजिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर तीसरा। क्वेश्चन नंबर तीसरा देखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन है ए बी से दो गुना कुशल है और एक कार्य को पूरा करने में बी से पैंतालीस दिन कम लेता है, उन दिनों की संख्या ज्ञात कीजिए जिनमें वे एक साथ कार्य को पूरा कर सकते हैं। देखिएगा प्रश्न ये भी उसी टाइप का है पर आसान है, समझना है, थोड़ा सा समझने वाला क्वेश्चन है। ए बी से दो गुना कुशल है, दो व्यक्ति हैं, एक है ए दूसरा है बी। अपने आप से सॉल्व एक बार करिएगा। इनकी इफिशियंसी, इफिशियंसी को ईटा से प्रदर्शित करते हैं। इनकी जो इफिशियंसी है, कार्य क्षमता है, कार्य दक्षता लिख लीजिएगा, वो क्या है, ए बी से दो गुना कुशल है। ए जो है ना बी से, अगर बी एक यूनिट काम कर रहा है तो उतने ही समय में ये क्या करेगा, दो यूनिट काम करेगा। तो इनके एफिशिएंसी का ratio two is to one है। देखिएगा एफिशिएंसी का ratio two is to one. अगर टाइम की बात करें तो समय का रेशियो क्या होगा, कार्य और, ध्यान दीजिएगा, देखिएगा समय और कार्य में व्युत्क्रमानुपात का संबंध होता है। मतलब जिसकी एफिशिएंसी ज्यादा है वो किसी कार्य को करने में कम समय लेगा, और किसी की क्षमता कम है तो क्या करेगा, वो ज्यादा समय लेगा। तो बस इसी को उल्टा करना है, टू is to one है तो टाइम हो जाएगा वन is to वन is to to. ये देखिएगा, ये एक अगर देखिएगा, समझिएगा, यहां पे समझिए, ये यूनिट है, दो यूनिट काम अगर ये एक घंटे में कर रहा है, ध्यान दीजिएगा, अगर ये दो यूनिट काम बच्चों इसकी एफिशिएंसी दो गुना है तो ये एक यूनिट काम दो घंटे में करेगा। यानी देखा जाए तो टोटल काम अगर बराबर हो तो ये देखिएगा एक ही घंटे में दो यूनिट करेगा, लेकिन इसे दो यूनिट करना हो तो दो घंटे में करेगा। कहने का मतलब ये है, बस इतना ही समझिए। आगे देखिए बोला क्या है प्रश्न में, बोला क्या है प्रश्न में, बोला है ये चीज देखिएगा, बोला है और एक कार्य को पूरा करने में बी से 45 दिन कम लेता है। कौन लेता है? ए। ए जो है ना, अगर समय की बात करें रेशियो में तो एक यूनिट कम ले रहा है, और दिनों में बात करें तो कितना दिन कम ले रहा है? पैंतालीस, पैंतालीस दिन का कम समय ले रहा है, 45, यानी एक यूनिट बराबर क्या हो जाएगा? 45 डे। अब देखिए कुछ नहीं करना है, अब आप यहां पे करेंगे एक यूनिट बराबर क्या है 45, तो दो यूनिट बराबर क्या होगा 90। ठीक है, अगर देखा जाए तो यहां पे आप देखेंगे अगर ए 45 दिन में कर रहा है तो बी 90 दिन में करेगा। कितना कम ले रहा है? 90 से 45 कितना कम है? 45। क्लियर है। अब देखिए बोला है उन दिनों की संख्या ज्ञात कीजिए जिनमें वे एक साथ कार्य को पूरा कर सकते हैं। ये 45 दिन में कर रहा है, ये 90 दिन में कर रहा है, दोनों मिलके कितने दिन में करेंगे? आप 90 45 का एलसीएम लेके कर सकते हैं, या आप क्या कर सकते हैं एक्स वाई बटा का एक्स प्लस वाई दिन, यानी कि 45 गुने 90 बटा का 45 प्लस क्या हो जाएगा 90, यानी कि हो जाएगा 135। क्या होगा? 135। तो 45 तिहाई 135 होगा। देखिएगा ये पूरा पूरा कटेगा, 45 तिहाई 135, 3 से कटेगा, 3 त्रिक नौ यानी 30, आंसर होगा 30 दिन। दोनों मिलकर उस काम को कितने दिन में करेंगे? 30 दिन। ऑप्शन नंबर क्या होगा? बी सही हो जाएगा। और जितने बच्चों का बी आंसर आया है वो एकदम सही है। उम्मीद करते हैं आप सारे बच्चे समझ गए होंगे प्रश्न को। समझ में आ रहा है तो आज की क्लास को लाइक जरूर करिए, चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन करके जुड़ जाइए और मन लगा के पढ़िए, अच्छे से पढ़िए, डेली क्लास को ज्वाइन करिए। आज आपकी मैथ की क्लास है, कल आज की आपकी कल आपकी रीजनिंग की क्लास होगी, ठीक है। ऐसे एक एक दिन क्लास आपकी मैथ्स रीजनिंग चल रही है, एग्जाम तक पढ़ लेंगे, सिलेक्शन हो जाएगा, पक्का हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, question number four. Question number four देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 4 कराया गया क्वेश्चन है। ऐसे प्रश्न हम आप लोगों को बताए हैं और मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि ऐसे प्रश्न हमेशा एग्जाम में देखने को मिलते हैं। क्वेश्चन है, 8 छात्रों के औसत अंक 7 है, यह पाया गया कि एक छात्र के अंक 6 के बजाय दस लिख दिए गए हैं, सही औसत ज्ञात कीजिए। सही औसत क्या है? देखिए प्रश्न को समझना है तभी कॉन्सेप्ट, अगर कॉन्सेप्ट क्लियर है, चीजों को समझ रहे हैं तो आप सॉल्व कर लेंगे। कह रहे हैं आठ छात्रों के औसत अंक सात है, ठीक है, आठ छात्र हैं, औसत अंक क्या है सात, तो कुल अंकों का योग क्या होगा, आठ गुने सात, आठ सत्ते छप्पन, क्लियर है। फिर बोला है यह पाया गया कि एक छात्र के अंक छह के बजाय दस लिख दिया गया है, छह के बजाय छह सही है, दस गलत है, मतलब दस लिख दिया गया है, तो अंतर कितना होगा इसका, अंतर कितना होगा बताइएगा। यहां पे थोड़ा सा समझने की जरूरत है आप लोगों को। छह की बजाय दस अधिक दस लिख दिया है, यानी चार ज्यादा लिख दिया है, ठीक है, यानी बोले तो होगा क्या, सही जो अंकों का योग होना चाहिए इसमें से क्या करेंगे, चार माइनस कर लेंगे, यानी सही जो अंकों का योग होना चाहिए वो बावन होना चाहिए, ठीक है। तो बोल रहा है सही औसत ज्ञात कीजिए, छात्र उतना ही है आठ, अगर मान ले औसत x है तो x की वैल्यू ला सकते हैं, या डायरेक्ट बावन को आठ से भाग कर दीजिए, x की वैल्यू आ जाएगी। तो x बराबर क्या होगा, बावन बटा का आठ, आठ छक्के अड़तालीस, और उस फिर क्या हो जाएगा बच्चों, आठ छक्के अड़तालीस, और फिर कितना हो जाएगा, आ, आठ छक्के अड़तालीस, फिर चार हो जाएगा, दशमलव लगा के जीरो बढ़ाएंगे तो आठ पच्चे चालीस, six point five, six point five होगा। देखिएगा कुछ नहीं करना है, बावन को आठ से भाग करिए, आठ छक्के अड़तालीस, चार बावन, चार तो कटेगा नहीं, दशमलव लगा के जीरो बढ़ाएंगे, आठ पच्चे चालीस, ऐसे किए, ठीक है। यानी सिक्स पॉइंट फाइव सही जो औसत होगा वो सिक्स पॉइंट फाइव होगा। कुछ नहीं करना है, औसत देखेंगे चार ज्यादा है अंकों का योग में से, तो चार क्या करेंगे, चार ज्यादा लिखा गया, छह के बजाय दस लिखा गया है, अगर दस के बजाय छह लिखा गया होता तो क्या करते, चार और जोड़ लेते तो साठ होने लगता, समझ रहे हैं। ऐसे ही बस करना है, कम लिखा गया है तो आप जोड़ देंगे, ज्यादा लिखा गया है तो घटा देंगे, बस वही चीज करके, यानी बावन होना चाहिए अंकों का योग, और कितने आठ, तो आठ से भाग कर देंगे, सिक्स पॉइंट फाइव सही औसत, बस आंसर आ गया। इस प्रश्न में ज्यादा कुछ नहीं करना है, और ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा गया क्वेश्चन है। उम्मीद करते हैं आप समझ गए होंगे। बच्चों किसी भी क्वेश्चन में आपको ऐसा लग रहा होगा कि ये समझ में नहीं आ रहा है, इसको दोबारा समझा देते तो बेहतर रहता, सर ऐसे भी हो सकता है, नीचे कमेंट कर दीजिएगा, लाइव क्लास में उस क्वेश्चन को हम दोबारा उठा लेंगे, ठीक है, दोबारा करा देंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। क्वेश्चन नंबर देखेंगे फाइव, क्वेश्चन नंबर फाइव देखिएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव काफी इंपॉर्टेंट है और सिंपल है, आप बिना पेन उठाए सॉल्व कर सकते हैं इस प्रश्न को। प्रश्न है, एक राशि चक्रवृद्धि ब्याज पर तीन वर्षों में स्वयं का पांच गुना हो जाती है, ब्याज का संयोजन वार्षिक किया गया है, कितने वर्षों में राशि स्वयं का 125 गुना हो जाएगी? देखिए यहां पे बोल रहा है एक राशि चक्रवृद्धि ब्याज पर तीन वर्षों में पांच गुना हो जाती है।
तीन वर्ष में, ध्यान दीजिएगा कैसे प्रश्न होता है, तीन वर्ष में क्या हो रही है, पांच गुना हो रही है। कह रहा है कि यह कितने वर्षों में, यहां पे पूछ रहा है यह कितने वर्षों में कितना गुना हो जाए, 125 गुना हो जाए। देखिए बच्चों, इस प्रश्न को सॉल्व करने का जो तरीका है ना वो यह है ना कि पावर के रूप में लिखेंगे। पांच गुना मतलब पांच का पावर एक, अगर हम 125 को पांच के पावर में लिखे तो क्या होगा, पांच गुने पांच गुने पांच, देखिएगा पांच गुने पांच गुने पांच, ये क्या हो जाएगा, पांच गुने पांच गुने पांच, पांच पच्चे एक सौ पच्चीस, ये होगा एक सौ पच्चीस होगा, और इसको ही हम बोल सकते हैं फाइव का पावर थ्री, तो ये हो जाएगा फाइव का पावर थ्री। देखिए अब इसमें कुछ नहीं करना है, अब आंसर देना है ना कि ये कितने वर्ष में एक सौ पच्चीस गुना होगी, तो ये तीन वर्ष है ना, इसी को क्या करना है, इस पावर से गुना कर देना है। तो यहां पे आंसर होगा तीन गुने पांच यानी कि पंद्रह वर्ष, ठीक, सॉरी तीन गुने तीन है ना, सॉरी ये तीन वर्ष और तीन है, तो तीन गुने तीन, तीन गुने तीन, आंसर होगा नौ वर्ष। नौ वर्ष में क्या होगी, एक सौ पच्चीस गुना हो जाएगी। कितना गुना, एक सौ पच्चीस गुना। क्लियर है? उम्मीद करते हैं आप इस प्रश्न को बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। अगर यही बोलता कि पच्चीस गुना कितने में, वर्ष में होगी, हाँ, तो पांच का पावर दो होगा, तीन गुना के छह, समझ रहे हैं? ऐसे पावर का जो मल्टीप्लाई है ना, आप वहां पे कर लेंगे, जो वर्ष है बस गुना कर लेना है, आंसर आ जाएगा। और उम्मीद करते हैं इस प्रश्न को आप बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो आप लोग सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। इसी के साथ अब हम चलेंगे आगे। आगे चलने से पहले एक बात और बता दें, अगर आप लोग बच्चों SSC maker ऐप को डाउनलोड नहीं किए तो ऐप को जरूर डाउनलोड करिए, क्योंकि ऐप पे आपको पढ़ने के लिए बहुत कुछ दिया जा रहा है। आपके आगामी सभी एग्जाम के लिए क्लासेस भी चल रही है, पीडीएफ है, मॉक टेस्ट है, फ्री वीकली टेस्ट है, ई बुक है और बुक का भी लिंक है। देखिएगा जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं UP police constable एग्जाम के लिए, तो UP Police Constable के लिए SSC maker की प्रैक्टिस बुक लॉन्च की गई है। ये प्रैक्टिस बुक ऑनलाइन आपको मिलेगी और आपके घर पे डिलीवर हो जाएगा दो चार पांच दिनों के अंदर, ठीक है। इसकी डिलीवरी बहुत फास्ट है। आपको अगर आप भारत के किसी भी कोने में हैं तो आपके एक वीक के अंदर आपके पास ये पहुंच जाएगा। आपको बता दें इसमें दस प्रीवियस ईयर के सॉल्व पेपर है और पांच प्रैक्टिस सेट के सॉल्व पेपर है। टोटल पंद्रह सेट है। पंद्रह सेट को अगर आप पंद्रह दिन अच्छे से लगा लेते हैं और जिस दिन आगे आप जाके पेपर देंगे तो आपका एक तो टाइम मैनेजमेंट अच्छा हो जाएगा और आपको ये भी आइडिया मिल जाएगा कि कैसे एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं और कैसे उनको सॉल्व करना है। और आपको ये भी एक चीज का आइडिया हो जाएगा बच्चों कि पेपर में पेपर को मतलब कैसे सॉल्व करना है, कितना समय लेना है, ठीक है। और इसमें जो क्वेश्चन है ना, लेवल किस टाइप के आ रहे हैं, वो भी आपको एक आइडिया मिलेगा। तो इसको लेके एक बार जरूर सॉल्व करिए अगर आप UP Police Constable एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो, ठीक है। हाँ, बुक का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स को एक बार आप जरूर चेक करिए। ऐप पे भी लिंक मिल जाएगा, टेलीग्राम पे भी मिल जाएगा। और UP Police Constable के लिए हम लोग चला रहे हैं सिपाही बैच। सिपाही बैच में चल रहा है अभी क्रैश कोर्स, ये क्रैश कोर्स लाइव है, बेहतरीन तरीके से चल रहा है। तो क्रैश कोर्स से जुड़ के अपनी तैयारी को और बेहतर बनाइए। कम समय में बेहतर तैयारी के लिए क्रैश कोर्स चलाया जा रहा है। साथ ही बता दें SSC GD एग्जाम के लिए फौजी बैच चलाया गया है। फौजी बैच में सारी क्लासेस एकदम बेसिक से है।
और आपको SSC GD में 100% सिलेक्शन दिलाने वाला बैच है, तो इस बैच से जुड़ के आप लोग जरूर पढ़ लीजिए। चलिए इसी के साथ देखेंगे question number six. Question number six देखिएगा, क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है ये काफी इंपॉर्टेंट है, पूछा गया क्वेश्चन है। देखिएगा सिंपल इंटरेस्ट का सिंपल क्वेश्चन, एक धनराशि साधारण ब्याज पर दो वर्ष में 7,280 और तीन वर्ष में 8,320 हो जाती है, धनराशि ज्ञात कीजिए। देखिएगा साधारण ब्याज पे दो वर्ष में क्या हो रहा है, देखिएगा लिख रहा है कि दो वर्ष में, दो वर्ष में 7,280 और तीन वर्ष में क्या हो रहा है, कितना हो जा रहा है 8,000, देखिएगा कितना हुआ है 8,320। तो आप देखेंगे इधर वर्ष कितना बढ़ा एक, इधर रुपए कितना बढ़ा 7,280 से 8,320, 280, 20 जोड़ देंगे तो 300, यानी ये कितना हो जाएगा सात सौ बीस इधर होगा और 320 ये, यानी 1040, 1040। देखिए तो एक हजार, एक हजार कितना हो जाएगा 1040 रुपए बढ़ रहा है। देखिएगा 720 और 320 यानी 1020, यानी एक हजार एक सात सौ बीस और तीन सौ बीस, सात सौ, सात सौ बीस, तीन सौ बीस, एक हजार चालीस, एक हजार चालीस बढ़ रहा है एक वर्ष में। तो यहां पे देखेंगे दो वर्ष का इसमें क्या है, दो वर्ष का इसमें ब्याज भी है। तो अगर एक वर्ष में 1040 तो दो वर्ष में कितना होगा 2080 होगा, दो वर्ष में 2080। अब आप तीन वर्ष में भी निकाल सकते हैं, लेकिन आप इसमें से क्या करेंगे, सिर्फ दो वर्ष का क्या करेंगे, ब्याज घटा देंगे तो धनराशि आ जाएगा। इसमें से आप माइनस करिए 2080, तो 2080 माइनस करेंगे, 80 माइनस हो जाएगा 7200, 2000 माइनस हो जाएगा तो 5200, कितना होगा 5200 रुपए। प्रिंसिपल जो होगा 5200 रुपए होगा। बस कुछ नहीं करना है। देखिए एक बार और समझा देते हैं क्वेश्चन को। क्वेश्चन बोला है एक धनराशि साधारण ब्याज पर दो वर्ष में 7280 और तीन वर्ष में 8320, तो एक वर्ष में देखें कितना बढ़ा है 1040 रुपए, तो दो वर्ष में कितना बढ़ेगा, दो वर्ष में बढ़ेगा 2080 रुपए। और इसमें दो वर्ष में क्या है, ब्याज सहित है, मतलब प्रिंसिपल प्लस ब्याज है। तो दो वर्ष का अगर इसमें से ब्याज हम घटा दिए 2080, तो ये क्या आ जाएगा, सिर्फ प्रिंसिपल बचेगा यानी धनराशि बचेगा, वो धनराशि होगा पांच हजार दो सौ बावन सौ। और यही क्या होगा, आंसर होगा, ऑप्शन नंबर क्या होगा, बी सही हो जाएगा। चलिए उम्मीद करते हैं इस प्रश्न को आप लोग बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो आप लोग सॉल्व कर लेंगे। इसी के साथ चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन और ये काफी इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखेंगे। ताले और चाबी का मूल्य एक साथ पच्चीस रुपए पचास पैसे है और ताले का मूल्य चाबी के मूल्य से बीस रुपए अधिक है। चाबी का मूल्य ज्ञात कीजिए रुपए में, चाबी का मूल्य क्या है। देखिएगा ये प्रश्न आप देखेंगे तो सोचेंगे ये क्या बोल रहा है, लेकिन ये आराम से सॉल्व हो जाता है। ताले को बच्चों हम टी से प्रदर्शित करते रहे और चाबी को सी से। अब ये मत बोलिएगा लॉक की, ऐसा कुछ नहीं, सिंपल भाषा में लिख देते हैं। यानी T plus C, T plus C कितना है? पच्चीस रुपए पचास पैसे है, है? अब देखिएगा, कह रहा है ताले का मूल्य चाबी के मूल्य से बीस रुपए अधिक है। अगर हम ताले के मूल्य में से चाबी का मूल्य घटा दे तो कितना है? बीस रुपए अधिक है, बीस रुपए का डिफरेंस है, मतलब अंतर है, यही तो बोल रहा है। अब देखिए हम लोगों से पूछ रहा है चाबी का मूल्य। आप लोगों को एक तरीका बताए थे पिछली क्लास में, याद होगा, x प्लस वाई बराबर इतना, x माइनस वाई बराबर इतना, वही t प्लस सी और t माइनस सी है। हम लोगों से पूछ क्या रहा है? हम लोगों से बोल रहा है चाबी का मूल्य पूछ रहा है। आप चाहें तो बच्चों क्या कर सकते हैं, ये काट देंगे तो दो टू टी आ जाएगा, टू टी बराबर पैंतालीस दशमलव पांच जीरो, तो एक टी की वैल्यू आएगी, तो एक टी की रख के सी की वैल्यू ला सकते हैं, लेकिन इतना नहीं करना है। देखिएगा x प्लस वाई और x माइनस वाई कभी भी हो, हम लोगों से x बोलेगा तो दोनों को जोड़ के घटाएंगे, y बोलेगा, जैसे इसमें c बोल रहा है ना, इसमें c बोल रहा है ना c, तो कुछ नहीं करना है, दोनों का अंतर यानी कि पच्चीस दशमलव पांच जीरो माइनस बीस और बटा का दो करेंगे, क्योंकि दो सी हो जाता है ना, यही चीज तो आगे होगा, तो कुछ नहीं करना है बच्चों। इसका आंसर क्या होगा? सी, चाबी का मूल्य पूछ रहे हैं ना, तो ये 25 में से आप 25.5 में से 20 घट जाएगा 5.5, ठीक है, यानी साढ़े पांच रुपए का आधा, पांच का आधा ढाई होता है, पचास का आधा 2.5 होता है, यानी ढाई यानी 2.75, सी बराबर क्या होगा? 2.75, यानी चाबी का मूल्य जो होगा वो क्या होगा? 2.75। चाबी का ही मूल्य पूछा है, अगर ताले का पूछता तो दोनों को जोड़ के आधा कर देते, आंसर आ जाता। क्लियर है? उम्मीद करते हैं आप इस प्रश्न को बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। T plus C, T minus C, X plus Y, X minus Y, बात वही है। क्लियर है? आगे चले, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। चीजों को समझिए और शॉर्ट में समझिए, क्योंकि इस प्रश्न को बहुत ब्रॉड नहीं करना है। छोटे छोटे क्वेश्चन को जितना जल्दी सॉल्व कर सके, बिना पेन उठाए सॉल्व कर सके। ये चीज आपको डायरेक्ट दिख रहा था, बस दोनों का अंतर करना था, साढ़े पांच का आधा करना है, ये ओरल हो जाएगा, बिना पेन उठाए सॉल्व हो जाएगा। ये बस समझाने के लिए लिख दिया ताकि आप जो नोट्स बना रहे हैं ना, वो नोट्स प्रॉपर बन सके, कि कभी आपको ना समझ में आए तो आप उसको एक बार देख सके, इसलिए। चलिए आगे देखेंगे question number eight. Question number eight देखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखेंगे। क्वेश्चन है, एक परीक्षा में 20% छात्र अंग्रेजी में अनुत्तीर्ण हुए, 7% गणित में अनुत्तीर्ण हुए और 15% दोनों में अनुत्तीर्ण हुए। दोनों विषयों में उत्तीर्ण छात्रों का प्रतिशत ज्ञात कीजिए। दोनों विषयों में उत्तीर्ण छात्रों का अनुत्तीर्ण उत्तीर्ण वाला तरीका बताया है ना, क्या पूछा है प्रश्न में? दोनों विषयों में उत्तीर्ण। जब दोनों विषयों में उत्तीर्ण बोले, लिख लीजिएगा, दोनों विषयों में पास, पास लिख दे रहे हैं या उत्तीर्ण बोले तो पहले में पास, दूसरे में पास और दोनों में फेल, ठीक है, ये चीज करेंगे। अगर बोले दोनों विषयों में फेल, ध्यान दीजिएगा, दोनों विषयों में अगर फेल पूछे तो क्या करेंगे, पहले में फेल, दूसरे में फेल और दोनों में पास, तीनों को जोड़ के इसमें से 100 घटा लेंगे। बस तीनों को जोड़ेंगे और इसमें से 100 घटाएंगे। हम लोगों से क्या पूछा है, दोनों में पास। क्या बोला है, दोनों में पास पूछा है। दोनों में पास के लिए पहले में पास, दूसरे में पास, ध्यान दीजिएगा, पहले में पास होगा, दूसरे में पास, और दोनों जो बोल रहे हैं ना, आप देखिए एक डेटा दो और तीन, तीन दिख रहा है ना, यही, और इसमें फेल, इनको जोड़ लेंगे, सबको जोड़ के और इसमें से 100 घटा लेंगे, 100% आंसर आ जाएगा। देखिए इसमें क्या है, अनुत्तीर्ण है, अगर 20% अनुत्तीर्ण है तो उत्तीर्ण कितने होंगे, 80%, और बोला है 60% गणित में अनुत्तीर्ण है तो उत्तीर्ण कितने होंगे, 40%, और 15% दोनों में अनुत्तीर्ण बोल रहा है, ये सही बोल रहा है। तो कुछ नहीं करना है, पहले में 80% उत्तीर्ण प्लस, ध्यान दीजिएगा ऐसे लिखिएगा, 80% प्लस, और इसमें कितना है, 40% उत्तीर्ण है प्लस दोनों में 15% है, ये कर लेंगे प्लस, ठीक है, प्लस 15 और माइनस का 100% कर लेंगे। तो देखिएगा 80 40 120 और 15 135% होगा। 135% में से 100% माइनस करेंगे तो 35% आंसर होगा, यानी दोनों में पास जो होंगे वो 35% होंगे। बिना पेन उठाए भी आप इस प्रश्न को आंसर दे सकते हैं, डायग्राम बनाने की कोई जरूरत नहीं है, डायरेक्ट इससे आंसर आ जाएगा। ठीक है, उम्मीद करते हैं आप समझ गए होंगे ये तरीका कैसे लगाए हैं। ठीक है, चलिए इसी के साथ अब हम चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ। समय कम लेंगे और क्लास अच्छी लग रही है तो लाइक जरूर करिएगा, शेयर भी जरूर करिए आपके पास जितने भी स्टडी रिलेटेड ग्रुप है। आगे देखिएगा क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे, क्वेश्चन नंबर अगला यानी कि नौवा, नौवा काफी इंपॉर्टेंट है, आंसर देंगे। एक दुकान, एक दुकानदार 200 रुपए प्रति लीटर पर तेल बेचता है, जिसे उसने 160 रुपए प्रति लीटर खरीदा था, लेकिन वह बेचते समय एक लीटर के स्थान पर केवल 800 एमएल तेल देता है। लाभ का वास्तविक प्रतिशत ज्ञात करें। यह दो प्रकार का प्रॉफिट कर रहा है, एक तो खरीदा 160 में, बेच रहा है 200 में, ये प्रॉफिट, एक चोरी भी कर रहा है, यानी एक लीटर के स्थान पर कितना दे रहा है, केवल 800 एमएल दे रहा है, इधर भी 200 एमएल का प्रॉफिट जनरेट कर रहा है। तो देखिए यहां पे देखिए, पहले आप लिखेंगे इस तरह से सीपी और एक तरफ लिखेंगे एसपी। देखिए यानी 160 रुपए प्रति लीटर खरीदा है, 160 रुपए प्रति लीटर खरीदा है, बेच कितने में रहा है, 200 रुपए में। ठीक है, अब देखिए अगर मान ले बच्चों 1000 एमएल का, एक हजार, एक हजार एमएल तेल का मूल्य अगर बच्चों 1000 रुपए है, ये रुपए में मान लेते हैं ऐसे, 1000 एक हजार लिखिएगा आप लोग ऐसे, एक हजार रुपए है, तो 800 एमएल तेल का कितना रुपए होगा? अगर एक हजार का एक हजार तो 800 एमएल का क्या होगा? 800 रुपए होगा। यानी सिंपल भाषा में बोले ये 800 रुपए वाली को 1000 में बेच रहा है, ठीक है। तो दूसरा जो कर रहे हैं वो 800 की जगह 800 वाले वस्तु पे 1000 रुपए जनरेट कर रहा है, यही तो कर रहा है। आप इसको ऐसे ही रेशियो में समझ लीजिए बस। यहां पे आप देखिएगा, कटा लीजिए, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, दो चौको आठ, दो पच्चे दस, और एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, चार चौको सोलह, चार पच्चे बीस, चार चौको गुना करेंगे तो ये सोलह और ये पांच पच्चे पच्चीस, यानी सोलह में खरीद के पच्चीस में बेचा। ओवरऑल देखा जाए तो प्रॉफिट कितने का हुआ देखेंगे तो प्रॉफिट हो रहा है नौ का, और हम लोगों से प्रॉफिट परसेंट पूछ रहा है तो प्रॉफिट परसेंट बराबर प्रॉफिट अपॉन सीपी, नौ बटा का सीपी क्या है सोलह और गुने करेंगे सौ, तो आप देखेंगे चार से कटेगा तो पच्चीस, चार चौको सोलह, पच्चीस नौ दो सौ पच्चीस बटा चार, क्या होगा दो सौ पच्चीस बटा का चार, दो सौ पच्चीस बटा का चार का मतलब कितना हो जाएगा दो सौ पच्चीस को चार से भाग करेंगे तो ये हो जाएगा चार पच्चे बीस, दो पच्चीस, चार छक्के चौबीस हो गया और एक दशमलव लगाएंगे जीरो, चार दुना के क्या हो जाएगा आठ हो जाएगा, नीचे आपका दो होगा, दशमलव लगा है जीरो, चार पच्चे बीस, छप्पन दशमलव दो पांच परसेंट, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्या होगा छप्पन दशमलव दो पांच परसेंट, यह आंसर हो जाएगा। यानी टोटल जो प्रॉफिट जनरेट कर रहा है 56.25% का प्रॉफिट जनरेट कर रहा है। और उम्मीद करते हैं इस प्रश्न को आप बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। कभी भी ऐसा क्वेश्चन है दो जगह प्रॉफिट जनरेट करें, आप ऐसे लिख लीजिए, आंसर दे दीजिए बस। सीपी एसपी, सीपी का रेशियो 16, एसपी का 25, 9 का प्रॉफिट 16 पे कर रहे हैं तो नौ बटा सोलह गुने सौ, आंसर आ गया छप्पन दशमलव दो पांच परसेंट और ऑप्शन नंबर सी क्या हो गया, सही हो गया। उम्मीद करते हैं इस क्वेश्चन को आप लोग बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो आप सारे बच्चे सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे, ठीक है, बहुत जल्दी आपकी ये क्लास कंप्लीट हो रही है, कोई दिक्कत नहीं। नेक्स्ट देखिएगा question number ten, question number ten देखेंगे, आ, काफी इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। हम आपको बता दें बच्चों, मोस्ट इंपॉर्टेंट कैटेगरी में रखिएगा। ऐसे क्वेश्चन आपको हो सकता है एग्जाम में देखने को मिले और ये नया टाइप का क्वेश्चन है इसलिए करा रहे हैं। और हम आपको ये भी बता रहे हैं ना, इसमें लगभग आप लोगों में से 99% स्टूडेंट इस क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर सकते हैं। हाँ कर सकते हैं तो वीडियो को पॉज करके एक बार अपने आप से सॉल्व करिए बिना गूगल की मदद से, ठीक है। हाँ तो क्यों नहीं कर सकते हैं बता रहे हैं। बहुत से बच्चों को नहीं पता होगा कि तिलचट्टे के कितने पैर होते हैं और मकड़ियों के कितने पैर होते हैं। अगर पता है तो कर लेंगे, नहीं पता है तो नहीं कर पाएंगे। देखिए और तरीका भी आपको पता होना चाहिए। देखिए क्वेश्चन है, ये नहीं कि नहीं कर पाएंगे, और सीखना है, ये क्वेश्चन पूछा गया है। एक कमरे में तिलचट्टे और मकड़ियों की कुल संख्या 65 यानी पैंसठ है। तिलचट्टे और मकड़ियों के पैरों की कुल संख्या 440 है। मकड़ियों की संख्या ज्ञात कीजिए। किसकी संख्या पूछ रहे हैं? मकड़ियों। और क्या क्या है? तिलचट्टा। तिलचट्टा मतलब क्या होता है? तिलचट्टे समझ रहे हैं, कॉकरोच जिसे बोला जाता है, ठीक है। चलिए, तो कॉकरोच है और मकड़िया है, तो कॉकरोच को सी से नहीं, तिलचट्टे को टी से और मकड़ियों को एम से, ऐसे लिख देते हैं। टी, देखिए तिलचट्टे को टी से, मकड़ी को एम से प्रदर्शित कर दे रहा है। और यहां पे बोला है कमरे में मकड़ियों की संख्या ज्ञात कीजिए। तो इतना जब बच्चों आप लिख लिए ना, तो ये प्रश्न को कैसे सॉल्व करना है, एक्स वाई कुछ नहीं मारना है। मेथड का जो नाम है लिखिएगा, जो यही पहला मेथड हम लोग यूज करेंगे वो है go through option. Go through option, हम डायरेक्ट सॉल्व करेंगे ऑप्शन से। मान लेंगे कि मकड़ियों की संख्या 31 है, तो तिलचट्टे कितने होंगे? टोटल संख्या 65, 65 में से 31 घटाएंगे 34, 34 31 मिलके कितना हो जाएगा? पैंसठ हो जाएगा। और ध्यान दीजिएगा, अब बात आ रही है ओरिजिनल बात कि होते कितने हैं पैर, ये तो इतना लिख दिए, पैर भी तो पता होना चाहिए, तिलचट्टे के कितने पैर, मकड़ी के कितने पैर। तो देखिए, जो तिलचट्टे होते हैं इसके छह पैर होते हैं और जो मकड़िया होती है इसके आठ पैर होते हैं। ध्यान दीजिएगा, यहां पे लिखिएगा तिलचट्टे के छह पैर और मकड़ियों के कितने होते हैं? मकड़ियों के आठ पैर। तो छह गुने चौंतीस और आठ गुने इकतीस करेंगे, देखेंगे क्या चार सौ चालीस आ रहा है। छह चौको चौबीस का चार हो जाएगा, आठ है कम, आठ हो जाएगा। ध्यान दीजिएगा, आठ चार बारह इकाई अंक पे दो आएगा, चालीस नहीं आएगा, ठीक है। अगर मान लेते हैं बच्चों, अगर मान लेते हैं आ, कितना आ, मकड़ियों की जो संख्या है पच्चीस, अगर मकड़ियों की संख्या पच्चीस ले ले तो तिलचट्टे कितने हो जाएंगे? चालीस, क्योंकि चालीस प्लस पच्चीस मिलके पैंसठ हो रहा है। और देखिए अगर गुना कर दे इनमें छह से और इनमें गुना कर दे आठ से, तो चार छह के चौबीस, दो सौ चालीस, और ये हो जाएगा पच्चीस अट्ठे दो सौ, दो सौ चालीस और दो सौ मिलके कितना हो रहा है? आ, दो दो चार सौ चालीस, चार सौ चालीस। तो कह रहा है इनकी संख्या पैंसठ है, पैरों की संख्या चार सौ चालीस है। तो देखिए यहाँ पे पैंसठ और चार सौ चालीस मिल रहा है, यानी मकड़ियों की जो संख्या होगी बच्चों वो कितनी होगी? ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव होगा। मकड़ियों की जो संख्या होगी वो कितनी होगी? ट्वेंटी फाइव। और यही आपका क्या होगा? आंसर होगा। तरीका समझ में आया कि नहीं? काफी इंपॉर्टेंट है, कभी भी ऐसा क्वेश्चन आए गो थ्रू ऑप्शन लगा लीजिए, ठीक है। हाँ, और आपको मुर्गियों वाले और जो होता है आ, बकरियों वाले क्वेश्चन, दो पैर वाले चार पैर वाले का तो मेथड बताए हैं, शॉर्ट ट्रिक भी बताए हैं, नहीं पता होगा तो नेक्स्ट क्लास में बोलिएगा, समझा देंगे। और ये देखिएगा, ये नया क्वेश्चन रहा तिलचट्टे और मकड़ियों वाला, तो तिलचट्टा के छह पैर, ये लिख लीजिएगा, ये पैर लिखे हैं छह पैर, और इसके कितने पैर? आठ पैर, तभी ये सॉल्व होगा। अगर पैरों की संख्या ना पता हो तो नहीं सॉल्व होगा, इसीलिए बोल रहे थे बहुत से बच्चे इसे नहीं सॉल्व कर पाएंगे। ठीक है, उम्मीद करते हैं इस क्वेश्चन को बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो आप लोग सॉल्व कर लेंगे। तो बच्चों आज की क्लास को हम यहीं तक रखेंगे, बाकी आपकी कल क्लास होगी आठ बजे, रीजनिंग की क्लास होगी, शानदार और जबरदस्त क्लास होगी, सारे बच्चे जरूर जुड़ेंगे। तो आज की क्लास को यहीं तक रखेंगे। एक बार आप सारे बच्चे कमेंट करके नीचे जरूर बताइएगा आपका स्कोर कितना रहा, कितने क्वेश्चन आप लोगों ने सही किए। क्लास अच्छा लगा है तो लाइक जरूर करिए, शेयर भी कर दीजिए, चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन करके जुड़ जाइए। मन लगा के पढ़िए, अच्छे से पढ़िए, ठीक है। चलिए, घर में छोटे भाई बहन दोस्त जो भी हैं उन्हें भी बताइए ssc maker से जुड़े, पढ़े और सिलेक्शन ले। तो आज के लिए बच्चों इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।